salman khan के फैंस के लिए एक बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल खबर है कि salman khan और Sajid Nadiadwala ने अपनी upcoming masala entertainment comedy film kabhi eid kabhi diwali की रिलीज डेट की घोषणा कर दी है। यह फिल्म फरहाद सामजी द्वारा निर्देशित है जो साल के अंत में 30 दिसंबर 2022 को सिनेमाघरों में रिलीज की जाएगी। दिलचस्प बात यह है कि फैंस के लिए यह डबल सेलिब्रेशन होगा क्योंकि फिल्म salman khan के जन्मदिन के तीन दिन बाद यानी उनके बर्थडे वीक में रिलीज होगी। बताया जा रहा है कि फिल्म kabhi eid kabhi diwali Salman और साजिद दोनों के दिल के करीब का विषय है। कहानी खुद Sajid Nadiadwala की है और वह सलमान के साथ कॉमेडी, ड्रामा, इमोशन, एक्शन के साथ इस कहानी को दर्शकों के सामने लाने के लिए काफी उत्साहित भी हैं। हालांकि कोविड ने इसकी शूटिंग शेड्यूल में देरी की, लेकिन कई अटकलों के बाद फिल्म फ्लोर पर जाने के लिए पूरी तरह तैयार है। खबर है कि इस फिल्म के सॉन्ग्स भी रिकॉर्ड किए जा चुके हैं। फिल्म सिटी के हेलीपैड पर एक विशाल सेट का निर्माण किया जा रहा है। फिल्म के मुख्य कलाकारों में salman khan, पूजा हेगड़े और वेंकटेश शामिल हैं। जैसा कि नाम और कास्टिंग से पता चलता है, यह फिल्म एक क्रॉस कल्चरल लव स्टोरी है जिसकी कहानी के बेस में कॉमेडी भी है। इस फिल्म को पहले साल 2023 में ईद के मौके पर रिलीज की घोषणा की गई थी, लेकिन अब इसे फाइनली 30 दिसंबर 2022 में रिलीज की जाने की घोषणा की गई है। जीत, जुड़वा, हर दिल जो प्यार करेगा, मुझसे शादी करोगी, जाने मन और किक के बाद साजिद के साथ सलमान की यह सातवीं फिल्म होगी।